अस्सलाम वालेकुम, Zumie's Kitchen में आप सबका welcome है और आज हम बनाने वाले हैं ubley huy chawal। Channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें पूरी वीडियो देखने के बाद। और ये देखिए हमने चावल डाल दिए, एक कप चावल डाले हैं और उसमें मैंने खुला पानी डाल दिया है। खुला पानी डाल के हम इसको आधे घंटे से एक घंटे तक रख सकते हैं, लेकिन आपके चावलों पे डिपेंड करता है आप कितनी देर अपने चावल भिगो सकते हैं। चले शुरू करते हैं। ये हमने देगची में पानी डाला, वो भी खुला पानी डाला है, कोई मैंने नाप के नहीं डाला। कप चावल थे और मैंने एक टीस्पून नमक डाला है। चले अब हम इसे उबलने के लिए रख देते हैं। पानी हमारा उबल गया है, अब हम चावल डालेंगे। चावलों से देखें मैंने पानी निकाल लिया है और इसमें मैंने चावल डाल दिए। चावल डाल के अच्छी तरह हिला लें एक दफ़ा और उसको पकने के लिए छोड़ दें। ढक्कन ना दें, ढक्कन उतार के पकाएं और दरमियान दरमियान में कभी-कभी हिलाते रहें और चेक करते रहें। ubley huy chawal all time favourite होते हैं, इसलिए हर चीज़ के साथ जा सकते हैं। हमने चावलों को 95% कुक करना है, फिर हम दम देंगे। अगर उससे ज़्यादा कुक हो जाए तो फिर चूल्हा चला के दम नहीं देना, वैसे ही ढक्कन दे देना है। चलिए हम चावलों को चेक कर लेते हैं। ये देखिए चावल कितना अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका हुआ है, गल चुका है। अब हम फ़ौरन इसका पानी उतार देंगे। ये देखें ऐसे पानी निकाल लेना है, सारे का सारा पानी अच्छी तरह निकाल देना है और वापस हम चावल उसी देगची में डाल देंगे। इनको थोड़ा सा ऊपर से प्लेन कर लें। अब हम इसको टी टॉवल की मदद से दम दे देंगे। आप किसी चीज़ से भी दम दे सकते हैं, मीनिंग तो ये है कि इसकी स्टीम बाहर ना निकले। ये देखिए हमने अच्छी तरह दम दे दिए और वेरी लो हीट पे मैंने 5 मिनट कुक करूँगी और 10 मिनट चूल्हा बंद करके हम दम देंगे। चलें रेडी हो गए हैं चावल। ये देखें, ये देखें चावल माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त तैयार हुए हैं और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है माशाल्लाह से। देखिए चावलों का एक एक दाना अलग है और बहुत ज़बरदस्त तैयार हुए हैं हमारे चावल। अब हम इसको डिश आउट करते हैं।
ये देखिए हमने अपनी ट्रे में निकाल लिए। अब आप भी बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपके उबले हुए चावल कैसे बने। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। मिलेंगे बहुत ही मज़ेदार न्यू recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।